फ्रेंड्स, आज जो मैं बनाने जा रही हूँ अब तक का सबसे आसान cake, बहुत ही कम समय में मैंने बना के रेडी किया, क्योंकि ये ऑर्डर आया मुझे ऐसे दिन जिस दिन ऑलरेडी काफ़ी ऑर्डर थे मुझे, और मैंने सोचा कि क्या ऐसा डिज़ाइन बनाऊँ, तो मैं बना रही हूँ Chocolate cake. कस्टमर का ऑर्डर था कि Chocolate बर्थडे cake था, एक पाउंड का cake था, तो मैं बेस बना के रखी हुई थी, लेकिन बस उसे बस Icing करना था और मुझे ये दस मिनट में कर देना था। मैंने सोचा कि कुछ अट्रैक्टिव डिज़ाइन भी देती हूँ और जो बहुत ही आसान हो कि मतलब एक या दो स्टेप करूँ तो मतलब वो कंप्लीट हो जाए। तो बस दिमाग में आ, मैं cake को कट कर रही थी और दिमाग में सोच रही थी। ये टिप्स आप भी अपना लीजिए। जब आप cake का डिज़ाइन बना रहे हो ना, तो Icing जब आप क्रम कोटिंग करते समय आप डिज़ाइनिंग सोच सकते हैं। तो पहले मैं क्रम कोट करने के लिए cake को ऊपर से मैं अच्छे से क्लियर कर रही थी। तो यही काम देखिए ऊपर से इस बार मैंने क्या किया ना कि रब करके नहीं हटाया, बस उससे पतले पतले स्टेप्स करके मतलब मैंने उसे कट कर दिया। टाइम कम था इसलिए वो वर्क नहीं मैं कर सकती थी। अब बस ये चारों तरफ से मैंने उसका ऊपर का लेयर हटा दिया। अब इसे तीन लेयर में मैं कट कर दूंगी। जैसा कि मैंने पहले की वीडियो में भी आपसे शेयर किया है कि मैं ऊपर का पार्ट कट नहीं करती हूँ। इससे क्या होता है कि मेरे जो कस्टमर हैं उन्हें ज़्यादा इंग्रेडिएंट मिले इसकी वजह से, और cake का हाइट भी थोड़ा बढ़ जाता है। थोड़ी सी क्रीम बीच वाले लेयर में थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करती हूँ, हल्का सा, वो भी साइड लेवल करने के लिए। फिर मैंने इसे पानी से सोक किया, क्योंकि आजकल सभी को कम मीठा चाहिए होता है, तो वही रीज़न था। फिर मैंने वही जो मैं ऑलवेज़ करती हूँ कि साइड को लेवल कर ली, फिर उसमें क्रीम क्रीम बनाते समय मैंने बताया ना कि इसमें मैंने थोड़ा Chocolate गनाश डाल दिया था क्रीम में, जिससे कि टेस्ट जो है वो थोड़ा इंक्रीज़ हो जाता है। अब इसे मुझे बस लेयर में यूज़ करना है। आप यहाँ पे चाहे तो चेरी भी डाल सकते हैं, लेकिन आप देखिए फ्रेंड्स वो बीच वाला पोर्शन है जो कि ऊपर सबसे वाला मैंने कट किया था वो वाला है। अब उसे फिर पानी से हमें सोक कर देना है और फिर सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए मैंने क्रीमिंग किया और सबसे ऊपर थर्ड लेयर मैंने रख दिया। cake टॉल भी हो गया है, दिख रहा है ना फ्रेंड्स आपको। और मैं बहुत ज़्यादा क्रीम नहीं डाली हूँ, बस मैं क्रीम का कम यूज़ करती हूँ और लेकिन जो बेस होता है वो थोड़ा ज़्यादा इंग्रेडिएंट मैं डालती हूँ, इसीलिए मेरे कस्टमर बहुत ही पसंद करते हैं मेरे cake को। अब यहाँ देखिए बस मुझे इसे क्रम कोट कर देना है और मौसम जो है ना ठंड का है, तो इसलिए फ्रीज़ में रखने की तो आवश्यकता नहीं लग रही है क्योंकि ठंड बहुत ही है। और ये जो Chocolate है थोड़ी देर में क्या होगा कि हार्ड हो जाएगा। और अब मैं क्या करती हूँ कि पाइपिंग बैग में मैंने वाइट क्रीम डाल दिया है, तो एक जो इसका स्टेप था मैंने Chocolate से कर दिया। अब पाइपिंग बैग में मैंने वाइट क्रीम डाल दिया है और उसे चारों तरफ से मैं कवर कर देती हूँ ताकि इसका फाइनल टच जो है अभी ही हो जाएगा। फाइनल टच अब भी मैं दे दूँगी। cake मुझे तुरंत डिलीवर करना है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स इस तरह से मैंने पूरा इसे कवर करके और बस स्क्रैपर ले लिया मैंने और स्क्रैपर से डायरेक्ट कर दिया। इस बार मैंने स्पैचुला की सॉरी पैलेट नाइफ की मदद नहीं ली, बस डायरेक्ट मैंने स्क्रैपर से ही साइड को कवर किया, जैसे फिनिशिंग आ गया है। और ऊपर भी मैं स्क्रैपर से ही फटाफट मैं कर दूँगी, क्योंकि अब एक बार मैं स्क्रैप स्पैचुला से करूँगी और उसके बाद मैं पैलेट नाइफ से करूँगी तो थोड़ा सा मतलब टाइम टेकन होता है। तो सीधे मैंने स्क्रैपर लिया और जो मैंने पाइपिंग बैग से क्रीम डाली थी उस क्रीम को बस लेवल कर दिया। बहुत ही ईजिली हो गया फ्रेंड्स। मैं अपने चैनल पे जो वीडियो शेयर करती हूँ आपके साथ, मैं इतनी ईजी मेथड आपके साथ शेयर करती हूँ फ्रेंड्स, ताकि एक बिगनर भी यदि आप हैं ना तो बहुत ईजिली आप cake बना लेंगे। रही बात बेस की, तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक डाल दूँगी कि घर में cake बेस कैसे बनाएँ और Whipped क्रीम को कैसे, कितना हमें फेंटना चाहिए और कब स्टॉप कर देना चाहिए, सब मैं बताऊंगी। अब ये वही ब्रश है जिससे कि मैं सोक करती हूँ, बस साइड को थोड़ा सा इससे मैं एक इफ़ेक्ट दे देती हूँ, लाइनिंग दे दूँगी, जैसे कि पेड़ में नहीं होता है लंबी लंबी लाइनिंग होती है, तो जिससे उसका एक अलग लुक आता है ना, तो सेम उसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए मैं डालूँगी। फ्रेंड्स लगातार आप मुझे बहुत ही प्यार दे रहे हैं। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये जो पाइपिंग बैग में मैंने डाला Chocolate गनाश, जो कि ऑलरेडी मैंने क्रीम में डाला हुआ था, वही गनाश है, बस उसमें मैंने कुछ नहीं, एक चम्मच जेल मिक्स किया है, cake जेल, और बस उसे साइड में मैंने ड्रिपिंग वाले प्रोसेस को फॉलो किया है। उसके बाद फ्रेंड्स थोड़ा सा जो ये गनाश है ना और बचा हुआ है, तो मैं एक काम करती हूँ, फटाक से मैं इसमें फ्लावर ना बना के ऊपर गनाश ही डाल देती हूँ। तो गनाश मैंने डाला। अब इसमें मैं लूज़ वाला स्क्रैपर लूँगी, जिससे कि ये गनाश जो है ना बड़ी ईजिली जो है फैल जाता है। तो पहले पैलेट नाइफ से फैला लेती हूँ, हल्के हाथों से आपको फैलाना है, आपको हार्डली नहीं चलाना होता है। कभी भी cake बनाने में ना फ्रेंड्स हाथ को हार्डली नहीं चलाइए, एकदम सॉफ्टली चलाइए। और ये लूज वाला स्क्रैपर लिया, देखिए फैला दिया मैंने ऊपर से, थोड़ा भी इधर उधर नहीं हुआ, बहुत ही ईजिली गनाश जो है एकदम लेवल में देख रहे हैं ना, जैसे लग रहा है कि ड्रिपिंग cake है, ड्रिप नीचे से ड्रिप गिर रहा है और ऊपर से गनाश को मैंने बड़ी ईजिली फैला दिया। अब उसके ऊपर मैंने थोड़ा सा वाइट कलर के स्प्रिंकल्स और थोड़े वाइट कलर के एडिबल पर्ल्स डाल दिए। ये सब मैं ऑलवेज घर में रखती हूँ, जिससे कि cake को डेकोरेट करना बहुत ही आसान और बहुत ही जल्दी हो जाता है। जिसका cake था उसने बोला कि वो अपनी वाइफ के लिए बनवाया था, तो उसने बोला कि डियर रीना लिख देना आप cake के, तो मैंने cake पे डियर रीना लिख के और ये पेटल्स मैं पहले ही बना के अपने फ्रिज में स्टोर करके रखती हूँ, तो पेटल्स को डाल दिया और यहाँ चेरी डाल दिया रेड कलर के लिए। तो यहाँ पे मैंने क्रीम में ज़रा भी कलर नहीं यूज़ किया और थोड़े से स्प्रिंकल्स, हार्ट शेप के स्प्रिंकल्स भी मैं रखती हूँ। तो साइड को सजाया मैंने और नीचे बॉर्डर में दो दो हार्ट को एक एक साथ करके मैंने पूरे बॉर्डर को सजाया। तो इस तरह से फ्रेंड्स मैंने इस cake को कंप्लीट किया। तो वीडियो यदि पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल पे पहली बार है तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कीजिए। फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक नई सी।